हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल तो यह तैयारी आज मैं जो कर रही हूं ना यह घर पर ही बर्थडे पाटे के लिए कर रही हूं मैं तब जादा नहीं थोड़े बहुत लोग आये थे लेकिन उसमें भी अगर कुछ बहार से मंगा के खिलाओ ना तो मुझे अच्छा फ पानी डाल दी और इसको गैस पर रखके चार से पांच इसमें सीटी लगा लिए जिससे आलू ना अच्छे से पख जाए कोई भी कच्छा ना रहे या अंदर से जो थोड़े से कड़क रहते हैं वैसे ना रहे अब थोड़े सी प्याज काट नहीं तो चार से पांच मैंने पेली ले लिए को से बारी कि में अध sudah घट नहीं करना है कि जहीं प्रकम आम चैना पेआरे बड़ि यूस और मिक्सर में हलका मिक्सर को घुँमा दे जिससे यह कट हो सकती है और वहने है林 hesitant say thumbs कटकर प्याज बहुत जादा त listy कर रहे हैं अगर चोटी बड़ी बच्चों के लिए तो घरगाई बना के खिला जाए जिससे घर में भी माहौल बना रहता है कि हाँ आज कुछ तो है जिसकी तयारी घर में चल रही है और यह आज से नौ मैंने हारीमश ले ली थी हरीमश कर ली अदरक लहसन मैंने पहले सी जो खड़ा धनिया होता है वह इसको हम थोड़ा सा फूंच लेंगे जो रोस्ट कर लेते लेंगे जिससे ना इसका टेस्ट काफी अच्छा आता है मसाले ना हम वही यूज करते लिए थोड़ा सा तरीका अगर बदल लेना तो उनहीं मसालों का स्वाथ बढ़ जाता है तो कोट लेना अच्छे से तो एक एक करके मसाले डालते जाएंगे इसमें कडी पता लिया है कडी पते लेंगे टाकि सबदे अराम अराम से डाल देंगे तो कूटने में थोड़ा सब दिक्कत होगी और मिक्सर में अकर ग्राइंड करेंगे तो जादा पेस्ट बन जाएगा तो कोटना है तोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन जब कूटने जो मसालों कोटके जब डालते हैं तो इसका स्वाध आता है एक तो होता है इसलिए मैंने यह मसाले से कूटके यूज करें और अब यह आलू जो है कुकर खुल गया इनको भी हम क्या करेंगे गर्म गरमी इनको छील करना अच्छे से असानी से उतर जाएगा अब फूरा ठंडा करके चीलेंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और छीलते भी नहीं है अब इनको रफली चॉप्ट कर लेंगे तो पहले इस टाइप से हाथ से ना देखिए जैसे में कर रहे है इस टाइप से कट कर ले आलो ना भी थोड़े गरम-गरम है एक दब मैश नहीं करना नहीं तो जो अंदर जो मसाला हम भरेंगे ना उसे बिल्कुली मजा नहीं आएगा तो यह चॉप हो गए आलो अच्छे से अभी कढ़ाई ले लेंगे इसमें हम ऑई लेंगे तो तीन चमच के आसपास ऑई च्छा जीरा आधी चमच सर्सों और जो खड़ा धनिया उता है एक चमच एट कर देंगे तो सबी चीज़े एक चमच एड़ कर देंगे क्योंकि वागी मसाली में कूट चुके और आधी चमच के आसपास इसमें हींग अच्छे साथ जाए मतलब जो जो हमने घ्राइ ब्राउनिश कलर हो जाए ना तब तक बस हमें से सेख लेना है इसे ज्यादा नहीं सेखना है उसके बाद जो मसाले कूटके रखा है ना हम इसको एड़ कर देंगे और इसको भी हम ऑईल में अच्छे से से लेगे यह मसाले को जैसे एड़ करेंगे ना तो ऑईल यह पूरा एड़ कर देना है अलो का ध्यान रखे हाथ से बिल्कूल ना मिसे नितिक दम वह पुछला जो बन जाता है आलो का वैसा बन जाएगा अलो ना हमने एक सब कड़ाई में एड़ कर दिया है विसमें मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहले स्वादमसार नमक तो मैं डिर चमश नमक लिया है आदी चमश कल लालविश पाओडर और आधी चमश इसमें गरम मसाला एड़ क्या है लालविश पाओडर कम अड़कर मैं ऑपाऊले तो ज्यां एक दम एक दम से तीखा नहीं लगता अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाओडर हुड़ अगर मन है तो अकि पहल अब पूरे मसालर के मिक्स करें कितना ही अच्छे से पीड़ा हिसा स्वालो थोड़ा गिला-गिला हो जाता है में दो चम्माच शाइम ऋद्या ina युवें भूच कर जाए ब्यूच हो जाती ना ह। नालों को अच्छा करना ऑप replies धूरा CR-2 धे फैलाके रख देंगे इसको इस टैक्स से ठ़्टा हो जाए। और जब तक मसाला ठंडा होगा तब तक हम अपनी बाकी की तयारिया कर लेंगे। मसाली को साइड में रख देंगे। इसे किसी ठाली और किसी कपले से ढख देंगे। अब जो बेशन हम उसन करने वाले उसको मैं चान के ऐुजा ही तो बेशन ले लेना थोड़ी तो जयदा सा अलो पड़े बनाने वाली हूं और ये सिए ज्युक्र कि अनदाज़ा नहीं रहें कि मिस्तिना मसाला इसमें एड़कर करें इसको पानी में घोल लें तो तो मैंने थोड़ा इसको थोड़ा भी पतला एक गोल मेरा थोड़ासा बेशने इट करना तो नमक हिसाब से एड़ करें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें घोल को तो देखे धनिया के कारण थोड़ा सा गाड़ा सा हो गया है पर एक बार ट्राय कर लेंगे उसके बार लगता है तो फिर से थोड़ा सा एड़ कर लेंगे और यह मसाला भी ना हमारा ठंडा हो गया अटो जाते चोटी करनी है और अगर आपको कम बनाना ज्यादा बनाना तो आप अपने हिसाब से देख सकते तो अपने हिसाब से इसकी बॉल तैयार कर लिये वैने बिलकुल चोटी वाली ब्लस बनाई है और अब इनको हम एक साइड में रखते चाहेंगे मैं पूरी तयारी कि मैंने ऐसे करके रख ली थी ताकि मैं जली से गरम घरम इनको से के देती जाएं एक हैं ये जादा कम हो जाताए फोड़ा बहुत लेकिन अच्छे से बन गई है और अच्छे से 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 दालने के तादा जया नहीं आरा केDot तो बना के त्यार हो जाएंगे जो आलो में मौशर हो त refund deshalb Hakika करों जो आलू मसाला था वह मुझे पर्फेक्ट नहीं रहले कर लिया था किनमक नहीं पर बराबर नसमें मिर्च मसाला सभी कुछ तेल गर्म हो लिया है अच्छे से एकदम गर्मा गर्म में इनको एड़ करना है और उसके बाद फ्लेम को मीडियम करना और मीडियम फ्लेम पर इनको सेखना है तो यह सभी की सभी बॉस एड़ करें थोड़ा सा बेसन पतला हो गया है इसलिए देखिए स्टैफ से कढ़ाई में गिर रहा है आसपास तो मैं इसमें तो अज़ा सा बेसन और skincare करूँगी पर यह एक बैस ज़ो मैं डाल दिया था तो इनको तो मैं सेके निकाल लेती हूं बैसम धोड़ा सा पतला है तो इनको शेक लिया है और साथ मैं डालेंगे थोड़ा सा मीठा सोड़ा जिससे हमारे जो अलू बड़े नहीं तो थोड़े से बड़े बड़े बनेगी मतलब फूले फूले से बनेगी अच्छे तो यह देखिए जो फर्स्ट वैस था ना जो मैंने सेका था यह सिख चुका है घोल थोड़ा सा पतला था जिसके काराण इस टाइब से आलू बहार निकला तो थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक हो गोल था उसमें चार से पांस टेबल हिस्पून के आज पास मैंने बेसन डाल के उसको और अच्छे से घोल लिया तो हमेरा घोल जो बनके तयार हो एक दम परसेक बन गया था तो कोई बात निए बाद में इसमें प्याज वगा डाल के भजिया सेक लिये थे और अब इसको मै बहुत लेट हो रहा था मुझे इसलिए मैंने हाथ का यूज करके फटा फट से सभी बर्णों को कड़ाई में डाल के सेख लिया था और जितने मुझे लगने थे ना मैंने लगने गर्मा-गर्मी इनको सेखा था लेकिन फिर भी का ठंद के मौसम होने के कारण यह बहुत ज क्या बनाती है यह थो की चैनल पसे बने मैंने अपलोड होने लाट की पस्के में आपने विडियो चैनल पर यह अपलोड है तो यह नाशते की विडियो के लिएुए तो कैसी लगी आपको वीडियो मुझे कमेंट करके बताएए वीडियो अच्छी लगए लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और चलनल परना है तो चलनल को सब्स्क्राइब करना भी बिल्कुल ना भूले यह रहे अलू बड़े और बैबाए